नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की video में मैं आपको Ration card से जुड़ी बहुत ही खास जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपके पास भी Ration card है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास हो सकती है। दोस्तों, यहां पर मैं आपको बताऊंगा Ration card के अंदर एक ऐसी गलती हम लोग कर रहे हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। लेकिन आपसे सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों, Ration card के अंदर हम कौन सी ऐसी गलती कर रहे हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, ये गलती बहुत छोटी होती है लेकिन इसका प्रभाव जो है वो बहुत बड़ा हो सकता है। आगे चलकर हमें इसका बहुत ही बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है और हमें जेल में भी जाना पड़ सकता है। अब वो गलती क्या है वो आप सोच रहे होंगे, तो दोस्तों वो गलती है अपने Ration card को अपडेट नहीं करना। दोस्तों, आप में से बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि Ration card को अपडेट भी किया जाना चाहिए या कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, Ration card को टाइम टू टाइम अपडेट किया जाना चाहिए और करना भी चाहिए, लेकिन ये समझ लीजिए कि थोड़े से आलस की वजह से या अपने थोड़े से लालच की वजह से हम लोग अपने Ration card को अपडेट नहीं करते। दोस्तों, अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए हम एक घर से दूसरे घर में शिफ्ट हो जाते हैं, दूसरी जगह शिफ्ट हो जाते हैं, तो अपने वोटर आईडी को भी हम अपडेट करते हैं, यानी कि पुरानी वोटर List में से नाम कटवा के नई वोटर List में डलवाते हैं या नई जगह पर Apply कर लेते हैं वोटर List के अंदर। अगर हम नहीं करते तो पुरानी जगह भी हमारा वोटर वोटर List में नाम होता है और नई जगह पर भी। तो उससे होता क्या है, पुरानी जगह पर हमारे नाम पर सिम कार्ड इशू हो सकते हैं या दूसरे डॉक्यूमेंट भी बनाए जा सकते हैं। उसी तरह Ration card में क्या होता है, मान लीजिए एक वक्त पर हमारे Ration card में दस लोगों के नाम होते हैं। अब उनमें से किसी की शादी हो गई, वो दूसरे घर चले गए हैं, या कुछ अलग हो गए हैं, वो दूसरी जगह शिफ्ट हो गए हैं, या किसी की डेथ हो गई है, वो अब नहीं रहे हैं, तो हमें इनके नाम Ration card में से हटवा देने चाहिए। जबकि हम नहीं हटवाते थोड़े से लालच की वजह से कि हमें थोड़ा सा राशन मिलता रहेगा। लेकिन इससे होता क्या है कि जो अब लोग यहाँ पर नहीं रहे या पहले थे अब नहीं हैं, वो दूसरी जगह शिफ्ट हो गए, वो यहाँ पर उनका रिकॉर्ड चलता रहेगा क्योंकि उनके नाम से राशन रिलीज़ होता रहता है, क्योंकि हमने उनका नाम राशन में से नहीं कटवाया Ration card में से, और दूसरी जगह पर भी वो लोग Ration card इशू कर लेते हैं या Apply कर देते हैं और Ration card बनवा लेते हैं। अब दो लोगों के नाम दोनों जगह पर चलते हैं, तो ये आपका धोखाधड़ी का केस एक तो आपके ऊपर बन सकता है अगर कभी भी इंक्वायरी होगी तो। नहीं तो जब अगर आपके यहाँ पर भी जो बंदे नहीं हैं या किसी की डेथ हो गई है, अगर उसके नाम से भी राशन इशू हो रहा है तो उसके नाम पर कोई भी नया डॉक्यूमेंट बनवा सकता है। तो दोस्तों, आपको बस यही ध्यान रखना है। यहाँ पर जो समझने वाली बात यह है कि मान लीजिए अगर आप पहले जो आपके साथ थे अगर अभी वो नहीं है और उनका Ration card में अभी भी नाम है या अपडेट आप नहीं कर रहे हैं या, या एड्रेस से जुड़ी हुई मान लीजिए कोई चीज़ है, तो आपको टाइम टू टाइम अपने Ration card को अपडेट ज़रूर करना चाहिए। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है। जिस तरह से वोटर आईडी और आधार कार्ड हमारा बहुत ही ज़रूरी दस्तावेज है, उसी तरह से Ration card भी हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट दस्तावेज है। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और इस गलती को मत कीजिए जो हमने आपको यहाँ पर बताई। अपडेट कीजिए अपने Ration card को। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। आपके स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं।